हलो दोस्तों, वेलकम बैक टो मैं चैनल, आएम से अंकिता आदेर, और आज की इंकम टेक्स डोस के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, 31 दिसंबर से पहले अगर इंकम टेक्स के अंदर आपनी काम नहीं किया, तो आपको यहाँ पे लेट फीस देनी पड़ सकती है, 10,000 रुपए तक की, यानि की 31 दिसंबर के बाद आपको यहाँ पे लेट फीस का पेमेंट करना पड़ेगा, 10,000 रुपए, तो क्या है यह काम, अगर आप भी चानना चाते हैं, तो आप मेरे इस वीडियो पूरा एंट दो देखिए, साथ ही अगर आपको मेरे वीडियो आपको मिलते रहें, तो चलीए स्टार्ट करते हैं हमारे आज की इस वीडियो को, लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, मैं आप इस वीडियो को बता देना चाÚ滿 कि चले स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को तो जब हम बात करते हैं इंकम टेक्स के अंदर आपको कौन सा इसा काम करना है तो यहाँ पे आपको फाइल करना है अपना इंकम टेक्स रिटर्न अगर वो आपने फाइल नहीं किया है 31 जुलाई 30 सेप्टमबर तक और 30 निवेंबर तक तो यह 3 डिट मैंने यहाँ पे मेंचिन की है किन किन परसंस के लिए यह 3 डिट जो है एप्लिकेबल होगी वो आगी इस वीडियो में हम जानेंगे लेकिन मैं यहाँ पे आपको बता देना चाते हूँ कि अगर आपने अपना इंकम टेक्स रिटर्न के जो है लेट फीज देनी पड़ेगी 10,000 रुपए तक की साथ में यहाँ पे लेट फीज जो है वो कौन से सेक्शन के अंदर अप्लिकेबल है तो वो है सेक्शन 234F के अंदर इंकम टेक्स एक्ट का जो की इंट्रिट्यूस किया गया था फैनेशल एयर 2017-18 से तो यहाँ पे लेट फीज क्या है 234F की 234F की जो लेट फीज है उसको हम देखते हैं इंकम टेक्स एक्ट क्या बोहता है तो सेक्शन 234F की अगर मैं बात करूं तो वो बात करता है आपकी fees for default in furnishing of return of income यानि की जो person return of income income tax के अंदर income tax return नहीं फाइल करते हैं उसमें default करते हैं तो उनको यह fees जो है पे करनी होती है तो सेक्शन 234F का सब सेक्शन 1 बोलता है without prejudice to the provision of this act where the person is required to furnish return of income under सेक्शन 139 तो 139 के अंदर कौन से person को return of income फाइल करना है वो आगे इस वीडियो में हम देखेंगे fees to do within the prescribed time limit जो कि सब सेक्शन 1 के अंदर mentioned है जो बैने तीन due date बोली वो तीन due date ही mention है कौन कौन से person के लिए applicable है वो आगे इस वीडियो में हम देखेंगे he shall pay by way of fee a sum of 5000 rupees if the return furnished on or before 31st day of December यानि कि 31 December से पहले अगर आप अपना return of income फाइल कर देते हैं तो आपको 5000 के late fees देनी पड़ेगी लेकिन अगर आप यहाँ पे जो है फाइल करते हैं अपना return 31 December के बाद 31 March से पहले पहले तो आप यहाँ पे 10,000 की penalty आपको यहाँ पे देनी पड़ेगी फिर यहाँ पे अगर हम बात करें कि अगर आपकी इंकम टूटल इंकम जो है पांच लाग रुपे तक है या पांच लाग रुपे से एकसीड नहीं करती है तो आपको जो यह फीस देनी है वो आपकी एकसीड नहीं करेगी 1,000 रुपी से अब यहाँ पे हम दो तीन topics जो है जिससे return of income under section 139 की इसको फाइल करना है, due date क्या है, कौन से tax पे इसको फाइल करना है, वो सारे points जो है अब यहाँ पे हम dismiss कर लेते हैं पर फिर से मैं आ गई हूँ मेरी presentation पे और presentation पे आने के बाद मैं आप सभी के साथ share करूँगी कि कौन से ऐसे person है जिनको required है income tax return भरना mandatory सबसे पहले ऐसे person जिनका gross total income यहाँ पे जो मैं बात कर रही हूँ वो है gross total income यानि कि आपके 5 heads जो आपकी income के heads हैं उनको club करने के बाद और deduction से पहले जो कि ATC से ATU तक आपको मिलती है income tax के अंदर तो उन से पहले आपकी जो income रहती है वो आती है gross total income जो कि एकसीड करती है basic exemption limit से तो basic exemption limit क्या है अगर आप एक individual है और आपकी age है below 60 तो यहाँ पर आपकी basic exemption limit है 2,50,000 यानके 5,000,000 रुपए अगर आपकी age है 60 साल या उससे जादा और लेकिन है कम age 80 years से कम तो आपकी यहाँ पर basic exemption limit है 3,000 रुपए और अगर आपकी age है individual होते वे 80 years से अबव तो आपकी basic exemption limit जो है 5,000,000 रुपए अगर आप detail में जाना चाते हैं gross total income, reductions के बारे में या basic exemption limit के बारे में तो already मेरे चैनल पर videos available हैं तो वो सारे videos जो है मैंने income tax rules के playlist में जाके club किये हैं तो आप उस playlist को जाके देख लेजिए उस playlist का link मैंने i button पर link कर दिया है वीडियो के description में भी तिया है फिर यहां पर ऐसे person जो की hold करते है asset और जिसका financial interest जो है उस entity का ऐसे financial interest है इस entity में जो की located है outside India या फिर आप एक signing authority है उस account के लिए जो की account located है outside India आप एक beneficial owner है उस account के तो आप यहां पर mandatory file करेंगे income tax return फिर यहां पर आती बात है कि अगर आप यहां पर beneficiary है कोई भी asset की जो की asset आपकी located है outside India तो इन सारे persons को यहां पर mandatory file करना है income tax return तो यहां पर income tax return जो है आपको जो individual है उनको ITR 1, ITR 2, ITR 3, ITR 4 file कर सकते हैं तो उनकी due dates जो अब क्या होगी तो due dates के अगर मैं यहां पर बात करूं जो की mention है हमारे section 139 1 के अंदर तो सबसे पहले आते हैं individual जिनको required नहीं है audit करवाना तो उनके लिए due date है 31st July तो इस case में 31st July से लेकि 31st December तक अगर आपको अपना return भरते हैं तो आपको 5000 की late fees यहां पर देनी पड़ेगी अंदर section 1234F और अगर company है individual है जिनके audits required है तो उनकी due date है 30 September तो 30 September की बाद अगर आप अपना return भरते हैं और 31 December से पहले भरते हैं तो 234F के अंदर आपकी जो penalty लगेगी late fees लगेगी वो 5000 रुपे लगेगी इसके अलवा भी आपकी penalty है जो आगी हम जो है specifically जब audit के case में video बनाएंगी तो उस पे मैं यहां पे indices करूंगी फिर ऐसे person जिनको transfer pricing के अंदर report furnish करने होती है यानि कि section 92E के अंदर report furnish करने होती है उनके late due date रहती है वो है 30 November तो same यहां पे जो criteria है वो रहता है 31 December तक in due dates के बाद अगर आप फाइल करते हैं 31 December के बाद तो आपकी penalty यहां पे जो है 5000 की जगे 10,000 की late fees यहां पे applicable होगी तो यहां पे अगर आप अपना return 31 July के बाद फाइल करते हैं और 31 December से पहले फाइल करते हैं तो 5000 की late fees 31 December के बाद फाइल करते हैं 31 March से पहले फाइल करते हैं तो 10,000 की late fees और उसके बाद अगर आपकी total income जो है अगर वो है less than or equal to 50000 रुपीज तो आपकी total lead fees जो लगेगी maximum आपकी 1000 रुपीज यहां पे लग सकती है उससे जादा आपकी applicable नहीं होगी फिर हम यहां पे example के तौर पे समझ लेते हैं कि 234F का different different scenario क्या हो सकते हैं अगर आपकी total income है 3,000 रुपीज और आपने अपना return जो है 5 July तक फाइल कर दिया है तो आपकी lead fees जो रहेगी वो not applicable रहे यहीं है आपकी total income है 6,00,000 रुपई लेकिन आपने return file कर दिया तक 31 July तक तो आपकी lead fees जो है applicable रहेरी इल 10,000 रुपई की income है लेकिन आपने return जो है टाइस यहां Today 10 वीथ यहां पे मैंट लेरी हूँ वो 31 जुलाई return filing की date ले नहीं हूँ तो आपके late fees जो applicable रहेगी वो 5000 रुपए रहेगी फिर हम बात करते हैं कि आपकी income है चार लाक रुपए यानि कि 5 लाक रुपए से कम है और आपने अपना return फाइल किया है 31 December के बाद लेकिन यहां पे आपकी late fees जो applicable होगी वो 10,000 रुपए ना होके 1000 रुपए होगी क्योंकि आपकी income जो है वो 5 लाक रुपए से कम है फिर मैं अगर बात करूं तो आपकी income है 9 लाक रुपए लेकिन आपनी return जो फाइल किया है 15 October को फाइल किया है तो आपकी late fees लगेगी वो 5000 रुपए सेम यहां पे 13 November को आपनी return फाइल किया है लेक फरवरी को तो आपकी late fees से यहां पे 10,000 रुपए लगेगी तो मैंने हर तरह की scenario यहां पे cover कर लिया है तो आशा है आपको इस video से यहां पे clarity मिल दी है कि section 234F की late fees क्या है कैसे आप अपनी late fees को बचा सकते हैं अगर आप अपना return जो है timely furnish करते हैं साथ में अगर आप अपन 2000 रुपए की late fees जो है वो यहां पे pay करने पड़ेगी लेकिन other scenario के अंदर अगर आप अपना return फाइल नहीं करते हैं तो आपको 2000 की late fees अपने करने पड़ेगी आज का वीडियो कैसा लगा वीडियो के नीचे comment box के अंदर comment करके जरूर बतेए अपना return जो है टाइम से फाइल क कर दिजिए अगर आप ITR 1 और ITR 4 को फाइल करना चाहते हैं तो डिटेल में मेरे चैनल पर आपके वीडियो अपे लेबल है तो आप उनका help ले सकते हैं साथ में ITR 3, ITR 5 के लिए बिए मैंने वीडियो बना रखे हैं तो आप उनकी भी help ले सकते हैं उन वीडियो को सारे वी